Hello guys, my name is Shibu Mishra. Hope करता हूँ सारे अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PESSAT एग्जाम के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि PESSAT एग्जाम के क्या exam dates हैं, उनके Eligiblity क्राइटेरिया क्या है, इसके अलावा इनकी क्या Marking Scheme है, Exam Pattern क्या है, सब पे हम सब डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। एंड मैंने और भी एग्जाम्स के बारे में वीडियो बना के रखा है, जैसे कि WBJEE, VITEEE और SRMJEE, इसमें मैंने वीडियो बना के रखा हुआ है, तो आप जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इनका लिंक मिल जाएगा। एंड इसके अलावा जितने भी अपकमिंग एग्जाम्स आने वाले हैं उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या है। पहला PESSAT का फुल फॉर्म को बात करें तो people's education society scholarship aptitude test जो आपका कंडक्ट किया जाता है PES university जो आपका बैंगलोर में, उसके द्वारा कंडक्ट किया जाता है इस एग्जाम को। And the application form has been made available through online. ये आपका ऑनलाइन यहाँ पे फॉर्म भरा जाएगा। एंड इस एग्जाम को देखिए आप PES university में वेरियस यूजी या पीजी कोर्सेज में अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज होते हैं, उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं, एलिजिबल हो सकते हैं। जैसे कि इंजीनियरिंग में, मैनेजमेंट में, लॉ में एटसेट्रा जो भी कोर्सेज वहाँ पे कराए जाते हैं, इस एग्जाम के थ्रू आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। अब हम सब बात करते हैं exam dates की, जो फॉर बीटेक के लिए। बीटेक के लिए यहाँ पे मेनली हम बात करने वाले हैं। तो exam dates की बात करें तो यहाँ पे फॉर्म रिलीज हो चुका है फर्स्ट नवंबर को, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट और एग्जाम डेट का यहाँ पे अभी कुछ नोटिफिकेशन नहीं है, वहाँ पे टू बी नोटिफाइड लिखा है, लेकिन मैं आपको बता दूँ अराउंड अप्रैल तक आपका चलेगा ये एग्जाम का लास्ट डेट। एंड एग्जाम की बात करें तो आपका मई तक जा सकता है ये। एंड अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए देन आपको टेलीग्राम या इंस्टाग्राम मेरा लिंक मिल जाएगा आपको मेरे चैनल का अबाउट सेक्शन में, आप वहाँ पे जाके उसको फॉलो कर सकते हैं, मेरे को डीएम कर सकते हैं वहाँ पे, या चाहे तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके बाद हम सब बात करने वाले हैं एप्लीकेशन फ़ी की। जो आप PESSAT एग्जाम दे रहे हो उसका एप्लीकेशन फ़ी कितना लगेगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें फॉर PESSAT एग्जाम तो आपका वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ है सबके लिए, जो आपको ऑनलाइन पे करना पड़ेगा फॉर्म भरने के बाद। अब हम सब बात कर लेते हैं Eligiblity क्राइटेरिया क्या है। यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया कि सिर्फ हम यहाँ से बीटेक कोर्सेज वाले की बात करने वाले हैं। तो पहले देखते हैं Eligiblity क्राइटेरिया क्या है फॉर बीटेक कोर्सेज। क्वालिफिकेशन की बात करें तो candidate should have pass ten plus two और इक्विवेलेंट फ्रॉम एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड। आपको टेन प्लस टू पास होना होगा। एज फिजिक्स, मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स आपका मैंडेटरी सब्जेक्ट्स होना चाहिए। एंड इसके अलावा आपके पास फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ में। एंड बात करें क्या अपीयरिंग स्टूडेंट्स एग्जाम दे सकते हैं नहीं दे सकते, तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है candidates appearing in the qualifying examination can also apply for the examination. जो अपीयरिंग स्टूडेंट्स हैं जो दो हज़ार बाईस में एग्जाम देने वाले हैं ट्वेल्थ का, वो भी एग्जाम में अप्लाई कर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं। अब हम सब बात करने वाले हैं जो PESSAT एग्जाम आपका हो रहा है उसका Exam Pattern क्या है, उसकी Marking Scheme क्या है। क्योंकि किसी भी एग्जाम को देने से पहले आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम में कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन आता है, उसकी Marking Scheme क्या है, सब चीज़ आपको पहले से पता होना चाहिए। तो बात करते हैं हम सब Exam Pattern की। यहाँ पे आपका मोड ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा। क्वेश्चंस की बात करते हैं किस टाइप का क्वेश्चन यहाँ पे आपका यहाँ पे पूछा रहेगा, तो आपका एमसीक्यू क्वेश्चन होगा जो कि होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जहाँ पे आपको ऑप्शन दिए जाते हैं। ड्यूरेशन की बात करें तो थ्री आवर का टाइम मिलेगा। एंड टोटल क्वेश्चन यहाँ पे आपको वन एटी क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपका कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता। एंड यहाँ पे हर करेक्ट आंसर के लिए आपको प्लस वन मार्क्स दिया जाता है। अब हम सब बात करते हैं कि किस सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन आएगा। बात करें फिजिक्स से आपको सिक्सटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे टोटल, मैथमेटिक्स से सिक्सटी क्वेश्चन, केमिस्ट्री से बात करें तो फोर्टी क्वेश्चन और इंग्लिश से आपके ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल आपके हुआ वन एटी क्वेश्चन जो कि वन एटी मार्क्स के होते हैं। थ्री आवर का आपको ड्यूरेशन दिया जाता है। तो यहाँ पे मैंने डिटेल में आपको PESSAT एग्जाम के बारे में बता दिया, आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि PES university बहुत ही अच्छा कॉलेज है, बैंगलोर का टॉप में कॉलेज में आता है। इसका जो पहले आता था comedk के अंडर ही इसका एग्जाम होता था, लेकिन बाद में इन्होंने अपना सेपरेट एग्जाम कर लिया PESSAT का, जो सिर्फ PES university के लिए होता है, वेरियस कोर्सेज के लिए। तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइक करें, SHARE करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.